Hi guys, this is me Saurabh. So guys, आज की वीडियो में मैं आपसे BCAA supplement के बारे में कुछ बातें शेयर करूंगा कि वो supplement किन किन को यूज करना चाहिए, वो आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है और किन लोगों के लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले I hope कि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आपके स्क्रीन पे एक बटन होगा जिस पे लिखा होगा सब्सक्राइब, आप उस पर क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। Guys, branch chain amino acids को हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं bcaas। ये कंबाइन होते हैं 3 एसेंशियल अमीनो एसिड्स से, जिसमें आते हैं ल्यूसीन, आइसोल्यूसीन और वैलिन। और जिसमें ल्यूसीन की जो क्वांटिटी होती है वो सबसे ज्यादा होती है एज कम्पेयर टू आइसोल्यूसीन और वैलिन से। और ये तीनों ही essential amino acids free form में होते हैं, जिसका मतलब है जब आप इनको कंज्यूम करते हो तो ये डायरेक्टली आपके ब्लड स्ट्रीम में चले जाते हैं। एज कम्पेयर टू जब आप प्रोटीन कंज्यूम करते हो वो पहले आपके डिफरेंट ऑर्गन्स में जाते हैं और वहां पे ब्रेकडाउन होते हैं, उसके बाद वो ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं। गाइस, जो अमीनो एसिड्स होते हैं उनको हम 2 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक को हम कहते हैं एसेंशियल अमीनो एसिड्स और एक को हम कहते हैं non essential amino acids. Essential amino acids वो अमीनो एसिड्स होते हैं जो हमारी बॉडी प्रोड्यूस नहीं करती है, और नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स वो अमीनो एसिड्स होते हैं जो हमारी बॉडी खुद प्रोड्यूस करती है। गाइस, अब बात करते हैं bcaas को कब लेना चाहिए। गाइस, जब आप वर्कआउट कर रहे हो या वर्कआउट से पहले आप bcaas को कंज्यूम कर सकते हो, क्योंकि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारी बॉडी कैटाबॉलिक स्टेट में चली जाती है, जिसका मतलब है वो मसल को ब्रेक डाउन करने लग जाती है। तो अगर आपको अपने मसल को प्रिवेंट करना है तो ड्यूरिंग वर्कआउट और बिफोर वर्कआउट आप bcaas consume करो। गाइस, दो स्टेट होते हैं जिसमें हमारी बॉडी रहती है। एक स्टेट को हम कहते हैं कैटाबॉलिक स्टेट और दूसरी स्टेट को हम कहते हैं एनाबॉलिक स्टेट। कैटाबॉलिक स्टेट का मतलब होता है जिसमें हमारी बॉडी मसल को ब्रेक डाउन करती है, और एनाबॉलिक स्टेट का मतलब होता है जिसमें हमारी बॉडी उस मसल को दोबारा रिपेयर करती है। तो गाइस, bcaas उन लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल है जो लोग अभी कटिंग कर रहे हैं या फिर Fat Loss करना चाहते हैं, और उन लोगों के लिए भी खासकर बेनिफिशियल है जो लोग सुबह एम्प्टी स्टमक कार्डियो करते हैं, या फिर वो लोग जो सुबह उठते के साथ ही वेट ट्रेनिंग करते हैं बट उनको इतना टाइम नहीं मिल पाता कि वो कोई मील कंज्यूम करे। गाइस, अगर आप इनमें से किसी भी सिचुएशन में हो और अगर आप इससे पहले bcaas consume कर लोगे तो आपका मसल ब्रेकडाउन नहीं होगा। बट गाइस, अगर आप बल्किंग कर रहे हो तो ये उसमें बेनिफिशियल नहीं है कि आप अपनी बॉडी को इतनी ऑलरेडी कैलोरीज प्रोवाइड कर रहे हो कि मसल लॉस होने का कोई चांस नहीं है। तो ये supplement उन लोगों को लेना चाहिए जो लोग Fat Loss करना चाहते हो और जो साथ के साथ मसल भी प्रिवेंट करना चाहते हो। गाइस, bcaa लेने से आपकी वर्कआउट इंटेंसिटी में भी आपको मदद मिलती है। गाइस, जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो धीरे धीरे हमें फैटिग जैसा लगने लगता है, हमें थकान होने लगती है, जिस वजह से हमारे जो आगे के सेट्स होते हैं वो सफर करते हैं। तो अगर आप वर्कआउट से पहले bcaas लोगे या ड्यूरिंग वर्कआउट bcaas लोगे तो bcaas compete करता है ट्रिप्टोफैन से। ट्रिप्टोफैन हमारे ब्रेन में जाके कन्वर्ट हो जाते हैं सेरोटोनिन में। अगर ट्रिप्टोफैन सेरोटोनिन में कन्वर्ट हो जाएंगे तो तब आपको फैटिग जैसा लगने लगता है। बट इसको आप प्रिवेंट कर सकते हो अगर आप बिफोर वर्कआउट या ड्यूरिंग वर्कआउट bcaas consume करोगे। तो गाइस, आप कोई सा भी bcaa supplement लेते हो तो उसके अंदर आपको एक चीज जरूर देखनी है आपको ये देखना है जो उसकी रेशियो है वो कम से कम 2:1:1 होनी चाहिए, जिसका मतलब है उसमें 2 ग्राम ल्यूसीन होना चाहिए, उसके बाद 1 ग्राम आइसोल्यूसीन होना चाहिए और 1 ग्राम वैलिन होना चाहिए। तो गाइज अगर आप अपने Fat Loss process में हो या आप अपना वेट रिड्यूस करना चाहते हो बट चाहते हो आपका मसल प्रिवेंट हो, तो आप BCAAs consume कर सकते हो। गाइज BCAAs उन वेजिटेरियंस के लिए मस्ट है जो डाइटरी प्रोडक्ट्स या एग्स दोनों ही कंज्यूम नहीं करते, क्योंकि गाइस अगर आप डाइटरी प्रोडक्ट्स और एग्स कंज्यूम नहीं करोगे तो फिर आपको supplements जरूर लेने पड़ेंगे, अदरवाइज आपको मसल बिल्ड करना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा। क्योंकि गाइस पल्सेस या किसी भी वेजिटेरियन सोर्सेज से लीन प्रोटीन मिलना बहुत मुश्किल है। आप कोई सा भी वेजिटेरियन सोर्सेज देख लो, चाहे वो पनीर हो, चाहे दाल हो या कुछ भी हो, उसमें हमें लीन प्रोटीन कभी नहीं मिलता। उसमें हमेशा हमें फैट मिलेगा, साथ के साथ कार्बोहाइड्रेट्स भी मिलेंगे और फिर प्रोटीन मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल आप पनीर को ही ले लो, पनीर के अंदर अगर आप 50 ग्राम प्रोटीन है तो उसके अंदर अराउंड 80 ग्राम फैट होता है। तो गाइस जो वो आपका 80 ग्राम फैट है वो आपकी पूरे दिन की इंटेक है। तो अगर आप एक बार पनीर से ही ले लोगे तो फिर आप अपना फैट कैसे रिड्यूस करोगे? तो गाइस इसलिए जो वेजिटेरियंस है उनको हमेशा supplements इंक्लूड करना चाहिए अपनी डाइट में। तो I hope guys इस वीडियो से आपको BCAAs के बारे में कुछ पता लगा होगा। तो see you in the next video and best of luck.